दोस्तों, आज की जानकारी बेहद खास है। जी हाँ, आप चौंक जाएंगे कि जिसे हम घास फूस समझते हैं, ये तो एक सबसे बड़ी आयुर्वेद की औषधि है। ये जो ज़मीन पर फैला हुआ घास का सत्ता आप देख रहे हैं, ये कोई आम वनस्पति नहीं है। ये घास कोई आम घास नहीं है, ये खट्टी मीठी घास है। इसे तीन तीन पत्र जोड़े में लगते हैं और इसके पत्तों की सब्जी बनाकर लोग बड़े चाव से खाते हैं। इसके पत्तों का स्वाद खट्टा मीठा होने से लोग इसे खट्टी मीठी घास भी कहते हैं। ये घास बहुत खूब मिलती है और बरसात के बाद ये सभी जगह पर बड़ी आसानी से उग जाती है। जो आप ज़मीन पर फैली हुई ये घास देख रहे हैं, ये खट्टी मीठी घास है जिसे चांगेरी से जानते हैं। तो आज हम इस खट्टी मीठी घास के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, ये घास ज़मीन पर फैलता है एक छत्ते के रूप में और बहुत फैलाव होता है। इस पर तीन तीन पत्र लगते हैं और पीले रंग के पुष्प होते हैं। इसकी एक दूसरी प्रजाति भी पाई जाती है जिस पर गुलाबी रंग के सुंदर पुष्प लगते हैं। इस घास का नाम है चांगेरी। कोई इसे Tipattiya घास तो कोई इसे खट्टी मीठी घास से भी जानते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। ये चांगेरी का घास कई प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है। अगर आपके आसपास में या आपके खेतों में ये घास पाया जाता है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इसकी जानकारी आपको एक ना एक दिन ज़रूर काम आएगी। दोस्तों, सिर दर्द एक ऐसी समस्या है जो कभी ना कभी किसी को होता ही है। अगर किसी को सिर में दर्द होता है तो इसके पत्तों को पीसकर इसका लेप बनाकर माथे पर लगाए, कुछ ही समय में जल्दी से आराम हो जाता है। अगर किसी को आधे सिर में दर्द हो रहा हो, जिसे आधा सीसी कहते हैं, तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए तो इस खट्टी मीठी घास के ताज़े पत्तों को निचोड़कर इसका कुछ रस निकालें और जिस तरफ आधे सिर में दर्द हो रहा हो उधर की नाक में डालें। आधे सिर का दर्द तत्काल हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। इसके अतिरिक्त अगर किसी को खांसी, बलगम या कफ की समस्या होती है तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालें और इसमें थोड़ा पानी मिलाकर दो दो बूंदें नाक में टपकाने से भी ये समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, इस चांगेरी के पत्तों का स्वाद बहुत ही खट्टा मीठा और लाजवाब होता है। इसके पत्तों की अगर आप सब्जी या चटनी बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अगर घर में छोटे बच्चे हैं और पाचन शक्ति कमज़ोर हो, इन्हें भूख न लगती हो, तो ऐसे में तो इस चांगेरी के पत्तों के साथ अदरक और पुदीना मिलाकर चटनी बनाकर खिलाइए।
ये चटनी बहुत टेस्टी बनेगी और बच्चों की पाचन शक्ति मजबूत बनेगी। इसके अलावा इसके पत्तों की सब्जी बनाकर कुछ दिनों तक लगातार खाने से आंतों में जो इन्फेक्शन होता है ये भी ठीक हो जाता है। इससे कमज़ोर पाचन शक्ति भी मजबूत बनती है। अगर सब्जी बनाकर न खाए तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर 10 से 15 ml की मात्रा में खाली पेट सेवन करें। इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर मिश्री मिलाकर कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से महिलाओं में होने वाली अधिक ब्लीडिंग की समस्या दूर होती है। इसके अतिरिक्त सफ़ेद पानी की समस्या में भी आराम होता है। जिन लोगों को अर्श और Bavasir की समस्या है, Bavasir में खून आ रहा हो तो ऐसे में इसके ताज़े पत्तों की सब्जी का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करें, जल्दी से आराम मिल जाएगा। अगर किसी को ये बूटी ताज़ी न मिल रही हो तो ये जहाँ मिले वहाँ से लाकर सुखाकर चूर्ण बनाकर रखें और इस चूर्ण को तीन से चार ग्राम की मात्रा में रोजाना पानी के साथ सेवन करें या इसको 10 ग्राम की मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर 15 से 20 मिली की मात्रा में पिए। यही नहीं दोस्तों, ये चांगेरी बूटी का घास दांतों के लिए भी अधिक फायदेमंद साबित होता है। इसके लिए आप चांगेरी के पत्तों को सुखाकर चूर्ण बनाकर रखें। इस चूर्ण के साथ हल्दी, फिटकरी, सेंधा नमक, लौंग इन सबको मिलाकर चूर्ण बनाकर रोजाना दांतों में मंजन करें। इससे हिलते हुए दांत भी मजबूत बन जाते हैं और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। इसके साथ ही अगर किसी के दांतों में दर्द हो रहा हो, दांत हिल रहे हो तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर साथ में फिटकरी मिलाकर कुल्ला करें। इससे जल्दी ही फायदा महसूस होगा। ये Tipattiya घास चेहरे की सुंदरता को भी बढ़ाती है। इसके लिए इस चांगेरी के पत्तों का ताज़ा रस निकाले और साथ में सफ़ेद चंदन मिलाए और इसका एक लेप तैयार करें। इस लेप को चेहरे पर लगाकर लगभग आधा घंटे के बाद चेहरे को साफ पानी से धो ले। ये प्रयोग रोजाना करने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है, गोरापन बढ़ता है।